क्लास। आज देखते हैं हिंदी व्याकरण में page number eleven. Page number eleven, ग्यारह हमें देखिए आप लोगों का वर्क दिया हुआ है ना। सही शब्द में क्या करना है आपको? चिन्ह लगाना है। आपको क्या करना है? जो पिक्चर दिया हुआ है उसको देखना है और यहाँ पे जो शब्द लिखा है उसको आपको उस पिक्चर से क्या करना है? मिलाना है और उसमें सही का टिक लगाना है। जैसे यहाँ पे राइट का निशान लगा हुआ है ना, वैसे ही आपको लगाना है। जैसे कि यहाँ पे एक लड़की सोई हुई है है ना, सोई हुई है, साथ में मेडिसिन वगैरह, दवाई वगैरह रखा हुआ है, ऊपर में इसके सिर में जो है पट्टी भी लगा हुआ है ना। इस ऐसे जो हालात में कब हो सकता है ये, जैसे कि यहाँ पे जो लिखा है मैं बीमार या ताकतवर हूँ, तो यहाँ पे जो बीमारी को दिखा रहा है कि ताक, ताकतवर को दिखा रहा है, ताकतपन को दिखा रहा है, है ना। तो इसको आपको पहचानना है और क्या करना है, जो शब्द दिया हुआ है उसमें आपको राइट का चिन्ह लगाना है, ये वाला राइट का चिन्ह लगाना है। जैसे कि यहाँ पे देखते हैं फर्स्ट में मैं बीमार या ताकतवर हूँ, तो यहाँ पे ताकतवर दिख रहा है क्या? नहीं। तो ये लड़की किसमें लेटी हुई है? बीमार से, मतलब बीमारी से, है ना, बीमारी से क्या हुई है? सोई हुई है। तो यहाँ पे दवाई रखा है, यहाँ पे इसके सर में पट्टी लगा हुआ है। तो इस स्थिति में हम क्या करते हैं, किस स्थिति में इसको लगाते हैं? जब हम बीमार रहते हैं, तो ठीक है। तो यहाँ पे क्या रहेगा, मैं बीमार हूँ, तो ये बीमार में हम टिक लगाएंगे, ठीक है। मैं अच्छा या अच्छी हूँ, मतलब लड़का लोग जब बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, वो अपने लिए है। अभी यहाँ पे आप पिक्चर नहीं दिया है, ये आपके लिए है। तो मैं अच्छा, जैसे लड़का है तो मैं अच्छा हूँ और लड़की है तो मैं अच्छी हूँ, ठीक है। अगर वहाँ पे आप लड़की हो तो वहाँ मैं अच्छी हूँ, तो अच्छी में लगाना है। अगर आप लड़के हो तो वहाँ पे अच्छा में, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए है। तो मेरे बाल लंबे या छोटे हैं, तो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका बाल कैसा है। तो अपने बुक में अपने अनुसार लिखना है। तो आपके मेरे बाल लंबे, अगर लंबे हैं आपके बाल तो यहाँ पे लंबे में टिक लगाना, अगर आपके बाल छोटे हैं तो यहाँ पे छोटे में टिक लगाना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, मैं मेहनती या आलसी हूँ, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप मेहनती हो कि आलसी हो, है ना। आलसी मतलब क्या, जो आज के काम को कल के ऊपर टालते हैं, है ना। आज का काम को कल करते, कल का परसों, परसों का नरसों, ऐसा बोलते हैं ना। जैसे अभी वर्क दे रही हूँ मैं, उसको क्या करेंगे, नहीं कल करूँगा या कल करूँगी, तो ये क्या हो जाएगा, आलसी। तो आप आज का काम आज में करते हो कि कल में टालते हो, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे करते हो। तो आप मेहनती हो कि आलसी हो, तो ये आप लोग करना, ठीक है। अगर आप अपना काम सही टाइम में करते हो तो आप मेहनती हो, अगर आप अपना काम को टालते जाते हो, आज नहीं कल नहीं परसों नहीं, ऐसे कर करके टालते जाते हो, तो आप क्या हो, आलसी हो, ठीक है। तो ये आप लोग अपने से कर लेना, ठीक है। तो मैं छोटी या छोटा हूँ, तो यहाँ पे जब गर्ल्स लोग बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, मैं छोटी हूँ। अगर यहाँ पे बॉयज़ बोल रहे हैं, लड़का बोल रहा है, तो क्या बोलेगा, मैं छोटा हूँ।
ठीक है, तो इसको आप अपने बुक में टिक लगाएँगे लगाएँगे, ठीक है। तो मेरे दांत सफ़ेद या पीले हैं। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप ब्रश करते हो कि नहीं करते हो, या ब्रश करने के बाद भी आपका दांत पीला है तो ये अपने दांत को आईना में देख लेना, उसके बाद फिर क्या करोगे, यहाँ पे आपको भरना है। तो आपके दांत सफ़ेद है कि पीले हैं, इसको हम कैसे पता चलेगा? आईना रखना सामने में और उसके बाद देखना अपना दांत को, ठीक है। अगर ब्रश करते हो तो आपका दांत सफ़ेद रहेगा, अगर नहीं करते हो तो आपका दांत पीला रहेगा। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से उसको टिक लगाओगे, ठीक है। अगर सफ़ेद है तो ये सफ़ेद में टिक लगेगा, अगर आपके दांत पीले हैं तो ये पीले में आपका टिक लगेगा। नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो है, मेरी आँखें काली या भूरी है, है ना। तो जो आपका आँख का जो अंदर का भाग है, जिसको हम पुतली बोलते हैं, वो अगर आपका काला है या भूरा है तो इसको आप आईना में देख लेंगे, है ना, या अपने मम्मी पापा से पूछो अभी, है ना, और उसको आप भरो। तो मेरी आँखें काली है या भूरी हैं, तो ये अपने अपने आपको भरना है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, मेरे कपड़े साफ या गंदे हैं। तो अभी आप जो कपड़े पहने हैं वो साफ है कि गंदा है, या हमेशा गंदा कपड़े पहनते हो कि हमेशा साफ कपड़ा पहनते हो, तो इसको आप अपने से कर लेना, ठीक है। तो मेरे कपड़े साफ, ऑलरेडी हम लोग साफ कपड़े ही पहनते हैं, है ना। मेरे कपड़े साफ है। अगर आपका कपड़ा गंदा है तो आप गंदे में भी टिक लगा सकते हो, लेकिन हमें हमेशा साफ सुथरा ही रहना चाहिए, है ना। तो इसको आप कंप्लीट कर लोगे पेज नंबर इलेवन का। अब देखते हैं पेज नंबर ट्वेल्व। जैसे हाँ हाँ कौन कैसा है में हम जान चुके कि हम सभी में कोई ना कोई अच्छाई, बुराई अथवा गुण अथवा अवगुण, गुण मतलब अच्छाई, अवगुण मतलब बुराई। वैसे ही क्या होता है कि जो वस्तु है, है ना, तो सभी वस्तुओं में कोई ना कोई विशेषता होती है। जैसे हम लोग में कोई ना कोई विशेषता होता है, वैसे ही वस्तुओं में भी विशेषता होता है। तो यहाँ पे देखते हैं, आपके बुक में दिया है पेज नंबर ट्वेल्व में। तो यहाँ पे पेंसिल दिया है, वो कैसी है? यहाँ पे जो पेंसिल है छोटी है, बड़ी है, क्या है, क्या दिखाई दे रहा है? तो यहाँ पे छोटी पेंसिल, पेंसिल की क्या विशेषता है? पेंसिल कैसी है? छोटी है। तो पेंसिल छोटी है तो इसका विशेषता क्या हो गया पेंसिल का? छोटी, है ना। तो अब यहाँ पे देखते हैं किताब। तो किताब कैसे दिख रहा है? पतला, मोटा, जो भी है, है ना। तो यहाँ पे क्या है? मोटी किताब। किताब कैसी है? किताब की विशेषता क्या है? मोटी, है ना, मोटा है किताब जो है।
सुंदर कपड़े कपड़े जो है कैसे हैं? सुंदर। तो कपड़ा का विशेषता क्या है? कपड़ा कैसा है? सुंदर। तो सुंदर जो है क्या है? विशेषण, है ना? विशेषण शब्द है वो। आप देखते हैं नेक्स्ट, नई चप्पल। चप्पल तो है लेकिन यहाँ पे, लेकिन चप्पल की विशेषता क्या है? वो एकदम नई है, है ना, पुराना नहीं है। तो चप्पल की विशेषता क्या है? चप्पल नई है। चार आम, अब यहाँ पे आम रखा हुआ है तो आम कितने हैं? चार। तो संख्या में भी विशेषता हो सकता है, विशेष विशेषण हो सकता है ना। तो यहाँ पे देखते हैं काली कोयल, कोयल कैसी है? काली। तो कोयल की विशेषता क्या है? काली। छोटा चूहा, चूहा कैसा है? छोटा, है ना। तो जैसे सुंदर लड़की, बूढ़ा आदमी, है ना, मोटा लड़का, वैसे ही हम लोग का जैसे होता है विशेषता, वैसे ही वस्तुओं में भी विशेषता होता है, है ना, उसी को हम विशेषण कहते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं ताकतवर हाथी, हाथी का विशेषता क्या बता रहा है? हाथी कैसा है? ताकतवर है, है ना। हाथी कैसा है? ताकतवर। तो ताकतवर हाथी, तो यहाँ पे हाथी की विशेषता जो है ताकत, ताकत से है ना। अब यहाँ पे देखते हैं दो गुलाब, यहाँ पे फूल रखा हुआ है, लेकिन कौन सा फूल रखा हुआ है? गुलाब फूल रखा हुआ है। और जो गुलाब फूल है वो कितने हैं? गुलाब की विशेषता क्या है कि वे वहाँ पे दो है, तो दो क्या हो जाएगा? विशेषण। यहाँ पे देखिए लंबा जिराफ, जिराफ की जो विशेषता क्या है? लंबा, है ना। जिराफ कैसा है? लंबा। मतलब हम लोग में जैसे अच्छाई बुराई होता है, वैसे ही वस्तुओं जानवरों में भी अच्छाई बुराई उसका भी विशेषता होता है, है ना। तो ये सभी वस्तुओं में कोई ना कोई विशेषता होती है, यहाँ पे लिखा हुआ है ना। तो ये है विशेषता जो बताता है उसे हम क्या कहते हैं? विशेषण। क्या कहते हैं? विशेषण। ठीक है। तो इसको आप अपना कॉपी में, सॉरी, इसको अपना बुक में कंप्लीट करेंगे पेज नंबर इलेवन का। और जो पेज नंबर ट्वेल्व है उसको आप लाइन से लिखोगे अपना कॉपी में, जैसे कि छोटी पेंसिल है ना, मोटी किताब, सुंदर कपड़े, नई चप्पल, चार आम, काली कोयल, छोटा चूहा, ताकतवर हाथी, दो गुलाब, लंबा जिराफ। ठीक है, इसको आप लाइन से लिखते जाएंगे, है ना, अपना कॉपी में लाइन से लिखेंगे वहाँ पे। ये भी कौन सा शब्द है? विशेषण। कौन कैसा है, ऐसा है ना, तो उसी में से है ये। नेक्स्ट दिन हम पढ़ेंगे स्त्रीलिंग पुल्लिंग, पेज नंबर फोर्टीन। तो आप पेज नंबर इलेवन ट्वेल्व का कंप्लीट कर लोगे, ठीक है, और मेरे नंबर में आप सेंड करते जाओगे। और जब आप वीडियो देखते हो तो इसको लाइक ज़रूर किया करो, ठीक है। Okay, thank you.